Delhi में North India Muay Thai Federation Cup का आयोजन किया गया। कैसी थी ये चैंपियनशिप और किस तरह के खिलाड़ियों ने इसमें हिस्सा लिया, इस पर हमने बात की MuayThai इंडिया के जनरल सेक्रेटरी नरेंद्र कुमार जी से। तो हमारे प्रश्न के जवाब में नरेंद्र जी ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
Actually North India Muay Thai Federation Cup था और ये फिट इंडिया के अंडर में हुआ है। फिट इंडिया ने इसको अप्रूव किया था कि आप करें, तो उनके साथ मिलके पार्टनरशिप में MuayThai फेडरेशन कप हुआ, जिसमें पांच राज्यों ने हिस्सा लिया था।
किस तरह की चैंपियनशिप रही सर ये, कितने खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया और कौन से राज्य ऐसे थे जिन्होंने शानदार प्रदर्शन किया?
जी, ये फेडरेशन कप जो होता है इसमें गिने चुने खिलाड़ी आते हैं जो, जो उनके बेस्ट खिलाड़ी होते हैं उनमें से, क्योंकि क्या होता है, एक फेडरेशन कप होता है, एक फेडरेशन चैंपियनशिप होती है। दोनों में फर्क ये होता रहता है कि चैंपियनशिप में हर वेट में प्लेयर्स आते हैं, फेडरेशन कप में गिने चुने प्लेयर्स आते हैं जो आगे एक्सपर्ट होते हैं आगे जाने के लिए। तो इसमें पांच राज्य आए थे, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, यूपी, उत्तराखंड, जिसमें दिल्ली की टीम को वो फेडरेशन कप ट्रॉफी मिली। जी
तो सर ये जो आपने बताया कि जो बेहतरीन खिलाड़ी हैं वो इस फेडरेशन कप में हिस्सा लेते हैं और दिल्ली के खिलाड़ियों ने बाजी मारी और कप जीता, तो सर क्या क्राइटेरिया होता है सर कि कप जीतने का जो क्राइटेरिया है, अलग-अलग बॉडी वेट के खिलाड़ी खेलते हैं, तो क्या क्राइटेरिया होता है सर?
हाँ जी, हाँ जी, जी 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 क्राइटेरिया क्या कुछ खास नहीं, बस ये रहता कि किस कौन किसके गोल्ड मेडलिस्ट, किस टीम के गोल्ड मेडलिस्ट सबसे ज्यादा है और किसकी टीम लॉन्ग है। तो जो सबसे ज्यादा, जिस स्टेट के सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल रहते, रहते हैं उन्हीं को ये कप दिया जाता है।
तो सर MuayThai की ये नॉर्थ इंडिया चैंपियनशिप थी, नॉर्थ इंडिया कप था, तो NorthIndianFederationCup था, तो इसके अंदर सर आपने बताया कि बड़े अच्छे जो बेहतरीन खिलाड़ी थे उन्होंने हिस्सा लिया, दिल्ली के खिलाड़ियों ने बाजी मारी सर इसमें।
हाँ जी, हाँ जी
तो सर ऐसे कौन से खिलाड़ी आपको लगे जो आगे चल के भारत का प्रतिनिधित्व भी कर सकते हैं और विश्व के बड़े मंचों पर भी हमें पदक दिला सकते हैं?
जी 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 दिल्ली के तो चलो खैर, क्योंकि दिल्ली में एक ऑफिस भी है, हेडक्वार्टर ऑफिस भी है MuayThai फेडरेशन का, इसलिए, और यहाँ पे एक ट्रेनिंग सेंटर है काफी, और MuayThai को सीखने के लिए श्री फोर्ट स्टेडियम से लेके सब जगह MuayThai चलता है। लेकिन हरियाणा की टीम और राजस्थान की टीम भी काफी बेहतर प्रदर्शन पे थी, उसमें बस कुछ एक ही गोल्ड मेडल से ये ट्रॉफी दिल्ली के पास गई, नहीं तो ये हरियाणा या राजस्थान के पास भी जा सकती थी।
बहुत क्लोज फाइट थी ट्रॉफी के लिए और बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा।
हाँ जी।
और सर ये इसमें फिट इंडिया का कितना योगदान रहा और उनके साथ जो आपने चैंपियनशिप कराई है तो उनका किस तरह का इसमें सहयोग था?
फिट इंडिया एक जो हमारी नेशनल गवर्नमेंट है, भारत, भारत सरकार, उसका एक फिट इंडिया वो है, एक प्रोग्राम है। उसके अंदर में क्या होता है, भारत सरकार से जुड़ जाते हैं हम लोग, उनकी जो अपने आने वाले गेम्स होते हैं, फिट इंडिया अपने गेम भी कराता है कुछ, उसमें भी MuayThai को इंक्लूड करेगा वो आगे। तो अभी बस वो एक उनका लोगो जो है, हम फिट इंडिया करके अपने जिम से लेके एकेडमी सब जगह यूज कर सकते हैं और उसके अंडर में जो आगे आने वाले गेम्स होंगे तो उसमें ये MuayThai भी रहेगा।
ये थे MuayThai के जनरल सेक्रेटरी श्री नरेंद्र कुमार जी, जो बता रहे थे कि फिट इंडिया जो भारत सरकार की स्कीम है उसके तहत MuayThai का आयोजन किया गया और अब आने वाले टूर्नामेंट्स में MuayThai फिट इंडिया के साथ मिलकर और भी बड़े टूर्नामेंट्स का आयोजन किया जाएगा।